अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब करें और आगे के वीडियो की सूचना प्राप्त करने के लिए बेल आइकन दबाएं।
tomato soup बनाने के लिए हमने लिया है दो कटे हुए टमाटर, पाँच छः लहसुन की कलियाँ, दो इंच का अदरक का टुकड़ा, एक कटा हुआ प्याज, एक तेज़पत्ता, दो इंच का दालचीनी का टुकड़ा और तीन चार लौंग। और मसालों में हम लेंगे आधी चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधी चम्मच चीनी, आधी चम्मच नमक, एक चम्मच कॉर्नफ्लोर, आधी छोटी चम्मच काला नमक, अमूल बटर और फ्रेश अमूल क्रीम। क्रीम की जगह आप चाहें तो मलाई भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं tomato soup. Tomato soup बनाने के लिए हमने लिया है लगभग एक छोटी चम्मच बटर। इसे मेल्ट होने देंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे तेज़पत्ता, दालचीनी और लौंग। अगर आप सूप को बटर में बनाते हैं तो वो बहुत ही टेस्टी लगता है। आप चाहें तो इसे ऑयल या घी में भी बना सकते हैं। हमारा बटर अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे एक तेज़पत्ता, दालचीनी का टुकड़ा और तीन चार लौंग। जब तक इनकी खुशबू आएगी तब तक हम इन्हें अच्छे से पकाएंगे। अब हम इसमें डालेंगे लहसुन और थोड़ा सा अदरक। हमारा लहसुन और अदरक अच्छे से पक गया है। अब हम इसमें डालेंगे प्याज। देखिए हमारे प्याज अच्छे से पक गए हैं। अब हम इसमें डालेंगे टमाटोज़। टमाटर के बाद अब हम इसमें डालेंगे नमक। ये सादा नमक है, इससे हमारे जो टमाटर हैं वो अच्छे से पक जाएंगे। हम इसे पाँच मिनट के लिए ढक के पकाएंगे। पाँच मिनट हो गए हैं। अब हम टमाटर को चेक करेंगे। देखिए हमारे टमाटर एकदम अच्छे से पक गए हैं। अब हम इन्हें मिक्सर में पीसेंगे। आप चाहें तो दालचीनी का टुकड़ा और तेज़पत्ता इसमें से निकाल सकते हैं और आप चाहें तो इसे मिक्सर में पीस भी सकते हैं। पहले हम इस ग्रेवी को ठंडा होने देंगे और उसके बाद इसे मिक्सर में डालकर पीस लेंगे। देखिए हमारे टमाटर अच्छे से पिस गए हैं। अब एक छन्नी की मदद से हम टमाटर की प्यूरी को अच्छे से छान लेंगे। अब हम एक पैन लेंगे और उसमें हमारी टमाटो प्यूरी को डाल देंगे।
इसे एक उबाल आने तक हम गर्म होने देंगे। देखिए हमारे सूप में अच्छे से उबाल आ गया है। अब हम इसमें डालेंगे काली मिर्च पाउडर, काला नमक पाउडर और थोड़ी सी चीनी। सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे दो मिनट के लिए पकने देंगे। हमारा टमाटो सूप बनके रेडी है। चलिए हम इसे सर्व करते हैं। अगर आपको लग रहा है कि आपका सूप थोड़ा पतला है, आप देखिए इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल ऐसी होनी चाहिए। अगर आपको लग रहा है कि ये थोड़ा पतला है तो आप इसमें कॉर्नफ्लोर भी मिला सकते हैं। सूप में हम डालेंगे थोड़ी सी क्रीम और पुदीना की पत्ती।
आप भी इस रेसिपी को अपने घर पे ट्राई कीजिए और हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए।
जय श्री कृष्णा।